हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Ageinstitute में। आज हम सीखेंगे computer कितने प्रकार के होते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा YouTube channel Ageinstitute को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारा YouTube channel subscribe कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आप इसी तरीके से हमारे नए नए वीडियोस देख पाएँ सबसे पहले। तो अब हम जानते हैं computer कितने प्रकार के होते हैं। तो computer मुख्य रूप से तीन कैटेगरी में डिवाइड किए गए हैं, जिसमें सबसे नंबर वन पे आता है कार्य के आधार पर computer के प्रकार यानी बेस्ड ऑन Machanism, और सेकेंड प्रकार के होते हैं आकार के आधार पर computer के प्रकार यानी बेस्ड ऑन साइज, और थर्ड नंबर पे आते हैं उद्देश्य के आधार पर computer के प्रकार यानी बेस्ड ऑन पर्पज। तो अब हम सबसे पहले बात करते हैं बेस्ड ऑन Machanism यानी कार्य के आधार पर या कार्य प्रणाली के आधार पर computer कितने प्रकार के होते हैं। तो कार्य के आधार पर computer तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें सबसे नंबर वन पे आता है analog computer, और सेकेंड नंबर पे आता है digital computer, और थर्ड नंबर पे आता है hybrid computer. तो अब हम बात करते हैं analog computer क्या होता है। तो analog computer एक ऐसा computer होता है जो फिजिकल डेटा पर यानी बाहरी डेटा पर कंटिन्यूअस Work करता है। कंटिन्यूअस का मतलब होता है लगातार, इसमें किसी भी प्रकार का ब्रेक नहीं होता है। अब हम बात करते हैं इन computer का प्रयोग क्या होता है। तो जैसा कि आप सभी को पता है, ये कंप्यूटर्स फिजिकल डेटा पर या आप कह सकते हो नेचर के डेटा पर ये कंप्यूटर्स काम करते हैं। जैसे एयर प्रेशर हो गया, टेम्परेचर हो गया, वाटर फ्लो हो गया, स्पीड हो गई, घर में जो लाइट आती है उसके वोल्टेज चेक करना आदि ये कंप्यूटर्स काम करते हैं। और इन कंप्यूटर्स में किसी भी प्रकार की मेमोरी का प्रयोग नहीं होता है, ये डायरेक्ट हमें आउटपुट शो करते हैं और इनमें किसी भी प्रकार के कोड में कन्वर्जन की जरूरत नहीं होती है, डायरेक्ट ये हमें आउटपुट शो करते हैं। और इनका जो आउटपुट होता है वो हमें किसी ग्राफ में या रीडिंग के रूप में हमें रिसीव होता है। तो ये कंप्यूटर्स हमें आउटपुट ग्राफ या रीडिंग में शो करते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा analog computer क्या होता है। तो अब हम बात करते हैं सेकंड नंबर के computer यानी digital computer के बारे में। तो जैसा कि आपको इनके नाम से ही पता लग रहा है, डिजिट यानी अंक। तो ये कंप्यूटर्स मुख्य रूप से कैलकुलेशंस करने के लिए बनाए गए हैं और ये कंप्यूटर्स डिस्क्रीट फॉर्म में Work करते हैं, जिसका मतलब होता है लिमिटेड। ये कंप्यूटर्स दो नंबर्स को यूज करते हैं, जीरो और वन को। इनको बाइनरी सिस्टम बोला जाता है। इसमें जीरो का मतलब होता है एब्सेंट यानी ऑफ और वन का मतलब होता है प्रेजेंट यानी ऑन। तो ये कंप्यूटर्स दुनिया में सबसे ज्यादा कंप्यूटर्स यूज होते हैं। ये कंप्यूटर्स मुख्य रूप से कैलकुलेशंस के लिए बनाए गए हैं और मुख्य रूप से सबसे ज्यादा digital computers ही यूज होते हैं और ये कंप्यूटर्स हमें आउटपुट नंबर्स में टेक्स्ट में शो करते हैं।
तो अब हम बात करते हैं तीसरे कंप्यूटर्स के बारे में, यानी Hybrid computer के बारे में। तो Hybrid computer, Analog computer और Digital computer दोनों के गुण इसमें मौजूद होते हैं। Hybrid computer को Analog और Digital computer के दोनों के कंपोनेंट्स मिलाकर के ये computer बनाया गया है। जो ये कंप्यूटर्स अलग अलग काम करते हैं, वो एक अकेला करता है Hybrid computer. और इसका प्रयोग अस्पताल में और पेट्रोल पंप पे किया जाता है। अस्पताल में इसका काम पेशेंट के हार्ट बीट को चेक करने का होता है। तो अस्पताल में ये पेशेंट के हार्ट बीट को चेक करता है। हार्ट बीट को चेक करने का काम Analog computer करता है और उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट करने का काम Digital computer करता है। और उस computer को ईसीजी computer बोला जाता है, यानी इलेक्ट्रोडायोग्राफी computer. और पेट्रोल पंप पे भी इस computer का प्रयोग किया जाता है। जो पेट्रोल पंप पे डीजल और पेट्रोल जो फिल करते हैं, तो डीजल को निकालने का और नापने का काम Analog computer करता है और उसको रुपए में कन्वर्ट करने का काम Digital computer करता है। तो इस तरीके से Hybrid computer काम करता है। तो I hope you आपको समझ में आ गया होगा कि कार्य के आधार पर computer कितने प्रकार के होते हैं और उनका काम क्या होता है। अब हम बात करते हैं बेस्ड ऑन साइज, आकार के आधार पर computer के प्रकार। तो आकार के आधार पर भी computer चार प्रकार के हैं, जिसमें सबसे नंबर वन पे आता है Micro computer और सेकंड नंबर पे आता है मिनी computer और थर्ड नंबर पे आता है main frame computer and fourth number पे आता है सुपर computer. तो अब हम सबसे पहले बात करते हैं Micro computer क्या होता है। तो Micro computer को पीसी भी बोला जाता है, यानी पर्सनल computer भी बोला जाता है। ये computer साइज में बहुत छोटे होते हैं, आप इनको एक जगह से दूसरी जगह आसानी से ले जा सकते हो। जैसे लैपटॉप हो गया, डेस्कटॉप हो गए, नोटबुक हो गया, पाम टॉप हो गया, टैबलेट्स हो गए। इन कंप्यूटर्स को आप एक जगह से दूसरी जगह आसानी से ले जा सकते हो। और इन कंप्यूटर्स को Micro computer इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन कंप्यूटर्स में माइक्रो प्रोसेसर चिप का प्रयोग होता है। इनमें माइक्रो प्रोसेसर चिप लगी हुई होती है, इसीलिए इन computer Micro computer कहा जाता है। और ये कंप्यूटर्स सबसे ज़्यादा यूज होने वाले कंप्यूटर्स हैं। आप इन कंप्यूटर्स को अपने पर्सनल यूज में, बिजनेस के यूज में, आप इनको जहां चाहो वहां आप इनको यूज कर सकते हो। और ये computer साइज में छोटे होते हैं, बट इनकी इस काम करने की स्पीड काफी फास्ट होती है। तो अब हम बात करते हैं सेकेंड नंबर के computer यानी मिनी computer के बारे में। तो मिनी computer Micro computer से साइज में थोड़ा बड़ा और इसकी स्पीड काफी तेज होती है Micro computer के मुकाबले। और इन कंप्यूटर्स का प्रयोग जो मीडियम वर्ग की जो कंपनीज होती हैं, मध्यम वर्ग की कंपनी होती हैं, वहां पर इन कंप्यूटर्स का प्रयोग होता है, क्योंकि कंपनी में काफी ज्यादा हाई डेटा प्रोसेसिंग की जरूरत पड़ती है और वहां पर काफी ज्यादा डेटा होता है। और ये computer हमें मल्टी यूजर मल्टी टास्क हमें प्रोवाइड करते हैं, यानी एक बार में जितने चाहे उतने प्रोग्राम इसमें ऑपरेट कर सकते हैं।
और इन कंप्यूटर्स का प्रयोग ज्यादातर गवर्नमेंट वर्क में, ऑफिस में या बैंक के ऑफिस में रखे जाते हैं, क्योंकि वहां पर बहुत ज्यादा डेटा होता है, बहुत ज्यादा डेटा हाई स्पीड की जरूरत पड़ती है, तो वहां पर इन कंप्यूटर्स का प्रयोग होता है। तो अब हम बात करते हैं थर्ड नंबर के कंप्यूटर्स यानी मेन फ्रेम computer के बारे में। तो main frame computer micro computer और मिनी computer से काफी ज्यादा साइज में बड़ा होता है और इसकी काफी ज्यादा स्पीड होती है इन दोनों के मुकाबले। बहुत हाई स्पीड में डेटा को प्रोसेस करता है और इन कंप्यूटर्स में आठ से ज्यादा सीपीयू लगे हो सकते हैं और एक बार में सौ व्यक्ति बैठ करके काम कर सकते हैं। तो मेन फ्रेम कंप्यूटर्स का प्रयोग टैक्स वगैरह काटना, टैक्स डिपार्टमेंट में इन कंप्यूटर्स का प्रयोग होता है, गवर्नमेंट वर्क में इन कंप्यूटर्स का काम होता है, क्योंकि वहां पर काफी ज्यादा डेटा होता है, तो उन डेटा को प्रोसेस करने के लिए मेन फ्रेम कंप्यूटर्स का प्रयोग किया जाता है। तो अब हम बात करते हैं फोर्थ नंबर के computer यानी सुपर computer के बारे में। तो सुपर computer दुनिया का सबसे तेज computer है। ये कंप्यूटर्स एक सेकेंड में हजारों लाखों कैलकुलेशंस कंप्लीट करके देता है और इस computer का कार्य जहां पर काफी ज्यादा हार्ड वर्क होता है वहां पर इन कंप्यूटर्स का प्रयोग होता है। और इस computer के काम करने की स्पीड को एफ एल ओ पी एस यानी floating point operations per second में मापा जाता है। अगर आपसे कोई कहता है कि सुपर computer की स्पीड को किसमें मापा जाता है, तो आपका आंसर क्या होगा? F L O P S यानी floating point operations per second. इस computer का काम जैसे न्यूक्लियर बॉम्ब में इनका प्रयोग किया जाता है और जो वेदर होता है यानी मौसम की जानकारी के लिए इन कंप्यूटर्स का प्रयोग होता है और अंतरिक्ष में रिसर्च के लिए इन कंप्यूटर्स का प्रयोग होता है। तो अब हम बात करते हैं अपने भारत में कौन सा computer है। तो अगर भारत की बात करें तो अपने भारत में भी एक सुपर computer है जिसका नाम है परम एट थाउजेंड, या आप बोल सकते हो परम आठ हजार, और कहीं कहीं पर आपको परम टेन थाउजेंड भी देखने को मिल जाएगा। तो भारत में जो सुपर computer है उसका नाम है परम आठ हजार, या आपको कहीं कहीं पर दस हजार भी मिल जाएगा। ये दोनों बिल्कुल सही है। और सुपर computer को सीडेक कंपनी ने नाइनटीन नाइनटी वन में बनाया था। जो अपने भारत में सुपर computer है ये उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाया गया था सीडेक कंपनी द्वारा। तो I hope you आप लोगों को समझ में आ गया होगा साइज के आधार पर computer के प्रकार। अब हम बात करते हैं बेस्ड ऑन पर्पज यानी उद्देश्य के आधार पर computer के प्रकार। तो उद्देश्य के आधार पर भी computer दो प्रकार के होते हैं, जनरल पर्पज और स्पेशल पर्पज। जनरल पर्पज में computer से नॉर्मल आते हैं जो हम आप लोग यूज करते हैं, जैसे लैपटॉप है, डेस्कटॉप है। ये कंप्यूटर्स एक बार में कई टास्क कंप्लीट करने में सक्षम होते हैं, एक बार में कई टास्क कंप्लीट कर सकते हैं और ये मल्टीटास्किंग होते हैं। आप कहीं भी इनका प्रयोग कर सकते हो, जैसे बिजनेस में, अपने पर्सनल यूज में। तो ये हमारे जनरल पर्पज के अंतर्गत आते हैं, जैसे लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, नोटबुक है, ये सब जनरल पर्पज के अंतर्गत आते हैं। और जो सेकेंड नंबर के होते हैं स्पेशल पर्पज। स्पेशल पर्पज में ये कुछ खास काम करने के लिए बनाए जाते हैं, जैसे कंप्यूटर्स के लिए सॉफ्टवेयर्स क्रिएट करना इन कंप्यूटर्स का काम होता है। तो जहाँ पर किसी भी स्पेशल काम की जरूरत होती है वहां पर स्पेशल पर्पज के कंप्यूटर्स यूज होते हैं। जैसे कंपनीज में कोई मैन्युफैक्चरिंग होती है, प्रोडक्शन होता है, तो वहां पर इन कंप्यूटर्स का प्रयोग होता है, क्योंकि वहां पर एक ही चीज में फोकस किया जाता है, एक ही चीज बनाई जाती है। अगर कोई प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, वो प्रोडक्ट बन रहा है, तो सिर्फ उसी का ही प्रोग्राम किया जाता है उस पर और वही प्रोडक्ट वो कंप्यूटर बनाते हैं। तो स्पेशल पर्पज के कंप्यूटर्स कुछ जो स्पेसिफिक एक काम करने के लिए ये कंप्यूटर्स होते हैं, जहाँ पर एक बार में एक ही टास्क किया जाता है, तो वहां पर स्पेशल पर्पज के कंप्यूटर यूज होते हैं। तो I hope you अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा types of computer, computer कितने प्रकार के होते हैं और उनके काम क्या होते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारा YouTube channel Ageinstitute को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप इसी तरीके से और नई नई चीजें सीखते रहें।